नमस्कार दोस्तों, GK Arjun sir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो आज जो वीडियो लाए हैं उस वीडियो का टॉपिक है आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास, यानी आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास कैसे हुआ इसके बारे में। तो चलिए देखते हैं आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास के बारे में। तो सबसे पहले जो है शिक्षा का विकास, यानी भारत में जब ब्रिटिश शासन था तो उस समय कैसे विकास होता है और किसके द्वारा क्या मतलब संस्था खोला गया जिससे शिक्षा का विकास बढ़ा है। तो सबसे पहले देखिए 1781 में वारेन हेस्टिंग ने कलकत्ता में मदरसा की स्थापना की, यानी 1781 ईस्वी में वारेन हेस्टिंग जो है सबसे पहले कलकत्ता में जो है मदरसा की स्थापना की। और इस मदरसा की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? फारसी, अरबी और मुस्लिम कानून की पढ़ाई, यानी फारसी, अरबी और मुस्लिम कानून की इसमें पढ़ाई होती थी। तो इसमें कई टाइप से क्वेश्चन पूछता है कि सबसे पहले कलकत्ता में मदरसा किसकी द्वारा स्थापित किया गया, तो इसका आंसर होगा वारेन हेस्टिंग द्वारा। या कलकत्ता में मदरसा स्थापित किया गया था, कब किया गया था, तो 1781 ईस्वी में। अब बात करते हैं दूसरे नंबर की, सत्रह सौ चौरासी में सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की। सत्रह सौ चौरासी में, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा, पूछा जाता है कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की थी, तो सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में। कहां पर? बंगाल में। तीसरा पॉइंट है आधुनिक शिक्षा के विकास में, सत्रह सौ बानवे में जोनाथन डंकन ने बनारस में प्रथम संस्कृत कॉलेज की स्थापना की। यानी संस्कृत कॉलेज की स्थापना बनारस में सबसे पहले किसने की थी? जोनाथन डंकन ने सत्रह सौ बानवे ईस्वी में। बात करते हैं इसमें तीसरे की, तीसरे चौथे पॉइंट की, 1835 में, यानी 1835 ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिंक द्वारा भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रारंभ किया गया या इसकी नींव रखी गई अंग्रेजी शिक्षा का। यानी सबसे पहले 1835 में ही उस समय गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रारंभ किया और उनके सहयोगी थे लॉर्ड मैकाले।
जो भारत में अंग्रेजी शिक्षा के सुधार के लिए या विचार के लिए या उनके अधिकारी थे विलियम बेंटिंक के लिए जाने जाते हैं। अब देखिए लॉर्ड विलियम बेंटिंक का कहना था कि इन्होंने जो कई थ्योरी दिया था, फिल्ट्रेशन थ्योरी या इसी को जो है अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत कहा जाता है। यानी इनका मेन उद्देश्य था लॉर्ड मैकाले का अगर, अगर भारतीयों में अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ करना है तो सबसे पहले उच्च जातियों को शिक्षा दी जाए। तो उच्च जाति से जो शिक्षा है वो निचले स्तर तक छन छन कर, इसलिए इसका नाम रखा गया है फिल्ट्रेशन थ्योरी, यानी छन छन कर शिक्षा पहुँच जाएगी निचले स्तर तक। तो अंग्रेजी शिक्षा के लिए ये जाने जाते हैं लॉर्ड मैकाले, जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के सहयोगी थे या उनके यहाँ अधिकारी या सचिव थे। अब देखिए भारत में जो शिक्षा का जो प्रसार किया गया था लॉर्ड मैकाले के द्वारा, और मैकाले ने ही भारत में इनकी सोच थी कि अगर हम लोग भारत आज़ाद भी हो जाते तो भी हम लोगों की भाषा की भारतीय गुलामी करते रहें या उसके गुलाम रहेंगे। जो आज भी वर्तमान में देखने जाते हैं हम लोग कि हर जगह इंग्लिश का प्रयोग होता है। अगर कोई इंग्लिश नहीं जानता है या इंग्लिश नहीं बोल पाता है तो उसको गवार, जाहिल क्या क्या शब्द से प्रयोग किया जाता है या पढ़ा लिखा नहीं है, ऐसा माना जाता है। तो ये लॉर्ड मैकाले का भले ही अंग्रेज हमारे देश को आज़ाद कर गए, लेकिन उनकी भाषा के अब भी हम लोग गुलाम बने हुए हैं। तो जो ये दिमाग लगाया था लॉर्ड मैकाले का, उसी का ये दिमाग था जो आज भी हम अंग्रेजी भाषा के गुलाम बने हुए हैं। अब देखिए क्वेश्चन पांचवा पॉइंट है इसमें, अठारह सौ चौवन में Charles wood ने जो है एक घोषणा की थी लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर। यानी अठारह सौ चौवन में Charles wood ने एक घोषणा की थी कि लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर जो है भारत में भी तीन विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। कहाँ कहाँ पर? कलकत्ता, बंबई और मद्रास में। और यह स्थापना की गई थी अठारह सौ सत्तावन में। इसलिए जो है Charles वुड्स को शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। इसके बाद देखिए पॉइंट छह है इसमें शिक्षा के विकास में। हाँ, अठारह सौ बयासी में हंटर शिक्षा आयोग का गठन किया गया और इसमें प्राथमिक शिक्षा पर जोर दिया गया कि सबसे पहले प्राथमिक शिक्षा नहीं, एक कक्षा एक से पाँच तक की शिक्षा को इसमें जोर दिया गया, प्रोत्साहन दिया गया। इसके बाद बात करते हैं सातवां पॉइंट है इसमें, 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम लाया गया और उस समय थे लॉर्ड कर्जन गवर्नर जनरल, जिसके समय विश्वविद्यालय अधिनियम लाया गया 1904 में।
इसके बाद पॉइंट आठ है इसमें 1917 में सैडलर आयोग, ये जो है कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं को जो है सुलझाने के लिए बनाया गया था। या कलकत्ता विश्वविद्यालय में जो समस्या कुछ आई थी उसका समाधान निकालने के लिए 1917 में सैडलर आयोग का गठन किया गया था। इसके बाद बात करते हैं उन्नीस सौ उनतीस में हार्टोग समिति। हार्टोग समिति का विचार था कि जो प्राथमिक स्तर की शिक्षा है उसको जो है राष्ट्रीय स्तर पर ले जाना या जोर दिया जाए कि राष्ट्रीय स्तर की शिक्षा हो जाए। अब पॉइंट है दस नंबर, 1944 में सार्जेंट योजना। तो सार्जेंट योजना के तहत जो है केंद्रीय शिक्षा पर ज्यादा ध्यान दिया गया या केंद्रीय शिक्षा के लिए प्रोत्साहन दिया गया, जिसको सार्जेंट योजना 1940 में आया था। पॉइंट नंबर 11 इसमें 1948 में राधा कृष्णन आयोग, 1948 में राधा कृष्णन आयोग का गठन किया गया और इसका मुख्य संबंध था विश्वविद्यालय के से संबंधित है या विश्वविद्यालय के सुधार से या समस्याओं से। इसके बाद पॉइंट नंबर 12 इसमें उन्नीस सौ तिरपन विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की, की गई या यूजीसी की, जिसको यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन कहा जाता है, तो उन्नीस सौ तिरपन में इसकी स्थापना की गई, जो सभी विश्वविद्यालयों को अनुदान या उसके द्वारा मान्यता दी जाती है। इसके बाद पॉइंट तेरह इसमें उन्नीस सौ चौंसठ में कोठारी शिक्षा आयोग का गठन किया गया। उन्नीस सौ चौंसठ में कोठारी शिक्षा आयोग का, और कोठारी शिक्षा आयोग का मुख्य उद्देश्य था माध्यमिक जो शिक्षा है उसको जो है व्यावसायिक शिक्षा बनाया जाए या व्यावसायिक स्तर का जो है शिक्षा बनाना। अब जो लास्ट है चौदह नंबर, वह है उन्नीस सौ अड़सठ का राष्ट्रीय शिक्षा नीति, जो वर्तमान में अब भी ये चला आ रहा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ के द्वारा ही। तो देखिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति में जो है तीन पॉइंट बताया गया है या तीन कार्य इसमें। पहला था कि चौदह वर्ष की आयु तक, चौदह वर्ष की आयु तक सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ के तहत जो वर्तमान में अभी भी चल रहा है, तो उसके अनुसार जो बताया गया है कि चौदह वर्ष की आयु तक सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाए। इसके बाद दूसरा पॉइंट है राष्ट्रीय आय का छः प्रतिशत इसमें जो है खर्च किया जाए, यानी जितना भी राष्ट्रीय आय बजट पास होता है भारत में, जितना भी राष्ट्रीय आय इनकम होता है उसका छः परसेंट शिक्षा पर खर्च किया जाए। और तीसरा पॉइंट है इसमें कृषि एवं उद्योग शिक्षा का विकास किया जाए, कृषि एवं उद्योग शिक्षा का विकास किया जाए। तो ये था वीडियो आज के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें।
तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।